नमस्कार, मेरा नाम बीना है और आप The India Top देखना शुरू कर चुके हैं। Supreme Court का कहना है कि किसी समुदाय विशेष को लेकर पटाखों पर रोक नहीं लगाई गई है, बल्कि लोगों के जनहित के सुरक्षा के लिए ऐसा किया गया है। उसने आगे कहा कि किस तरह अगर जो हानिकारक पटाखे अगर वो दीपावली में जलाए जाएंगे तो ये लोगों को जान पर बनाएगी और इसलिए ही इस पर रोक लगाया गया है। इसके साथ ही Supreme Court ने और क्या कुछ कहा है इसको लेकर चलिए विस्तार से हम आपको बताते हैं। आपको बता दें कि Supreme Court ने गुरुवार को पटाखों के निर्माण में हानिकारक प्रतिबंधित रसायन प्रयोग होने और उससे लोगों को होने वाले नुकसान व परेशानी पर नाराजगी और चिंता जताते हुए कहा है कि मौज मस्ती के लिए दूसरों के जीवन से खेलने की इजाजत नहीं दी जा सकती। आपको बता दें कि इसके साथ ही Supreme Court ने यह भी कहा है कि वो लोग, वो कारोबारी जो चोरी छुपे इस तरह के पटाखे को मार्केट में लेकर आएंगे और हानिकारक रसायन इस्तेमाल कर ग्रीन पटाखों के नाम पर उसे बेचा जाएगा, उस पर सीबीआई जांच भी करने के आदेश दिए जा सकते हैं। आपको बता दें कि इसके आगे उनका कहना है कि हम किसी खास समूह या समुदाय के खिलाफ नहीं हैं। पीठ ने कहा है कि पिछली बार भी इससे बचने के लिए कहा गया था, लोगों को उत्सव मनाने की मनाही नहीं है, हम इसके खिलाफ नहीं हैं, लेकिन मौज मस्ती के लिए किसी के मौलिक अधिकार का हनन नहीं किया जा सकता। जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस ए एम बोपन्ना की पीठ ने पटाखों पर प्रतिबंध के मामले में सुनवाई करते हुए कहा कि कोर्ट का आदेश पूरी तरह लागू होना चाहिए। आदेश का उल्लंघन होने पर उसे लागू करने वाली एजेंसी की जिम्मेदारी बनती है। कोर्ट ने आगे कहा है कि पिछली बार भी कहा गया था आदेश का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए इसे लागू करने वाली एजेंसी जिम्मेदारी और जवाबदेही होगी। प्रतिबंधित पटाखे खुलेआम निकालने पर नाराजगी जताते हुए कोर्ट ने कहा है कि आदेश का खुलेआम उल्लंघन हो रहा है और आज भी ऐसे पटाखे बाजार में मिल रहे हैं। आपको बता दें कि पटाखों पर पूरी तरीके से रोक नहीं लगाया गया है। एनवायरनमेंट फ्रेंडली पटाखे आप जला सकते हैं। हालांकि अगर एनवायरनमेंट फ्रेंडली पटाखों में अगर आप नुकसान और नुकसानदेह रसायन का इस्तेमाल करते हैं और उसके बाद उसे ग्रीन पटाखों के नाम पर बेचा जाएगा तो उस पर कोर्ट सख्त जो है वो कार्रवाई करेगी। और ये भी निर्देश दिया है उसने, ये भी, उसका ये भी कहना है कोर्ट का कि अगर ऐसा किया जाता है तो सीबीआई जांच के भी आदेश आगे दिए जा सकते हैं। आपको क्या लगता है, आप भी अपनी राय हमें ज़रूर दें। इसके साथ ही अगर अब तक आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, हमारे पेज को लाइक कर लें, Facebook Page को, और हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।